और उसकी बाईसवीं और तेईसवीं आयत। प्रेज लॉर्ड थैंक यू खुदाई कलाम में लिखा है, मैंने कहा, शरीर का दिया आँख है, इसलिए यदि तेरी आँख निर्मल हो तो तेरा सारा शरीर भी उजियाला होगा। परंतु यदि तेरी आँख बुरी हो तो तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा। इस कारण वह उजियाला जो तुझ में है, यदि अंधकार हो तो वह अंधकार कैसा बड़ा होगा। प्रेज लॉर्ड दुआ मांगे। प्रभु, मेरी बुद्धि, मेरे ज्ञान, मेरी समझ, मेरी आत्मा को खुदावंद मैं तेरे अनुग्रह के साय में लाता हूँ। खुदावंद होने दे बाप कि मैं शून्य बनूं। इस पल से पिता मेरे मुख से जो निकले परमेश्वर, वो तेरा वचन हो और तेरे लोगों के लिए बरकतों का बाइस हो। यीशु के नाम से। आमीन। वही तो खुदावंद के कलाम में क्या लिखा है? अगर मैं और आप आम भाषा में से पढ़ें तो यहाँ खुदाई कलाम में लिखा है, यहाँ खुदावंद के वचन में लिखा है कि शरीर का दिया क्या है? शरीर का दिया आँख है, इसलिए यदि तेरी आँख निर्मल हो तो तेरा शरीर भी उजियाला होगा। मैं तो यहाँ पर यीशु मसीह ने दृष्टांतों में बातें की हैं और उसने किसका एग्जाम्पल दिया है? यीशु मसीह ने अपने शरीर का एग्जाम्पल दिया है। क्या हमारी आँख जो है, आँख ही एक पूरी बॉडी में ऐसा सोर्स है जिससे हम इस संसार के उजियाले को देख पाते हैं। मैं तो इस बॉडी के अंदर खुद कोई रिप्लेसमेंट नहीं है इस आँख का। अगर ये आँख ठीक है तभी हम सारे संसार के उजाले को देख पाते हैं, और अगर हमारी आँख खराब हो गई तो इस सारे संसार में चाहे कितना भी उजाला क्यों ना हो, हम किसी भी प्रकार के उजाले को देख नहीं सकते। इसलिए यीशु मसीह कहते हैं, यदि तेरी आँख बुरी हो जाए तो तेरा सारा शरीर भी अंधेरा होगा। इसका मतलब आँख ने अगर काम करना बंद कर दिया तो पूरी बॉडी का कोई भी पार्ट जो है उसको रिप्लेस नहीं कर सकता। सारा शरीर जो है वो कैसा हो जाएगा? अंधियारा। क्यों? अंधियारे का मतलब अगर आँखें मैं बंद कर लूँ, अब मैं चाहूँ कि मैं किसी को किसी भी स्थान पर सही तरह से पहुँच सकूँ, तो मेरे पाँव की आँखें भी क्या हो गई हैं? मैं अपनी आँखों को अगर बंद कर लूँ तो क्या मेरे पाँव मुझे सही दिशा में ले जा सकते हैं? क्या मेरा हाथ जो है सही चीज को उठा सकता है? नहीं ना। मैं तो आँख का जो काम है वो है पूरी बॉडी को उजाले में रखना। इसलिए खुदावंद के वचन में लिखा है कि यीशु मसीह बड़ी उत्तम बात कहते हैं और वो कहते हैं तेरी शरीर को क्या है? आँख का दिया है, और इस कारण वह उजाला जो तुझ में यदि अंधकार हो जाए तो कितना बड़ा अंधकार होगा। कहने का तात्पर्य यहां पर यीशु मसीह का क्या है? मैं तो निश्चित तौर पे खुदावंद ने हर एक जिंदगी को अपनी पवित्र आत्मा के मार्फत इस संसार में बनाया। खुदाई कलाम में लिखा है कि परमेश्वर ने जब आदम और हव्वा को बनाया तो उसने अपने जी अपनी आत्मा अपने जीवन की श्वास मनुष्य की ज़िंदगी के अंदर ठहरा दी। और मैं तो वो आत्मा निरंतर मुझे और आपको परमेश्वर की नजदीकी में ले जाती है। वही आत्मा है, वही एक धीमी आवाज़ है जो मुझे और आपको सही और गलत का अंतर बताती है। और मैं तो वो आत्मा कब तक मेरे और आपके जीवन के अंदर ज़िंदा रहती है? अर्थात मेरे आपके शरीर का दिया क्या है? मेरे आपके पूरे शरीर का दिया आत्मिक ज़िंदगी में अगर मैं और आप बात करें तो मेरे आपके पूरे शरीर का दिया क्या है? परमेश्वर की वो पवित्र आत्मा, परमेश्वर की वो शुद्ध आत्मा। और जब तक वो परमेश्वर की शुद्ध आत्मा मेरी आपके विचारों में है, मेरी आपकी सोच में है, मेरी आपके चाल चलन में है, मेरी आपकी ज़िंदगी में है और मेरे आपके दिल के अंदर वास करती है, तब तक सारा संसार में सही चीज़ें मैं और आप देख पाएँगे। मैं और आप उचित रीति से संसार में अपनी ज़िंदगी को जी पाएँगे अगर परमेश्वर का आत्मा मेरे और आपके जीवन को डायरेक्ट कर रहा है तो। अगर मेरी आपकी ज़िंदगी को चला रहा है, अगर मेरी आपके जीवन में मुझे और आपको पथ प्रदर्शित कर रहा है वो पवित्र आत्मा, तब तक मेरा और आपका शरीर जो है वो उजियाला में चलेगा। क्या सही है, क्या गलत है, ये मुझे और आपको परमेश्वर का आत्मा ही बताता है। जैसे कि शरीर को जो है वो सही दिशा में चलने के लिए आँखों की ज़रूरत है, आँखों का मतलब उजाले की ज़रूरत है, वैसे ही मुझे और आपको आत्मिक जीवन में उचित काम करने के लिए, आत्मिक ज़िंदगी को बचाए रखने के लिए मुझे और आपको पवित्र आत्मा के निर्देशों की ज़रूरत है। मुझे और आपको पवित्र आत्मा की गाइडेंस की ज़रूरत है। मैं तो ये वचन ही है जो मेरी आपकी आत्मिक जीवन में उन्नति का काम करता है और उजियाले का काम करता है। जैसे खुदावंद के कलाम में लिखा है, तेरा वचन मेरे पांव के लिए दीपक और मेरे मार्ग के लिए उजियाला है। मैं तो वो परमेश्वर की आत्मा मुझे और आपको इस संसार के अंदर नाना प्रकार के अंधकार की शक्तियों से, नाना प्रकार के दुष्ट की चालों से, नाना प्रकार के उन अनाज्ञाकारी जिंदगियों से बचा कर लेके जाती है। लेकिन अब सवाल क्या है? सवाल यह है कि किसकी ज़िंदगी में कौन ठहरा है? मैं तो खुदावंद ने हर एक को अपनी आत्मा दी, खुदावंद ने हर एक को आँखें दी। ये आँखें क्या है? पूरी बॉडी का उजाला है ना। हर एक को परमेश्वर ने आँखें बराबर दी, लेकिन किसी किसी कारण से कुछ कुछ लोगों की आँखें क्या होती गई?
खराब होती गई। बहुत ज़्यादा मोबाइल देख लेने से, बहुत ज़्यादा लैपटॉप देख लेने से, बहुत ज़्यादा अलग अलग प्रकार की लापरवाहियाँ करने की वजह से कुछ को फिर मोतियाबिंद हो गया, कुछ को कुछ हो गया, कुछ की आँखों में चश्मे चढ़ गए, धीमे धीमे करके आई साइड डाउन होती गई और एक समय ऐसा आया कि उसकी आँखें ने काम करना बंद कर दिया। मैं तो ऐसे ही आत्मिक जीवन में भी कहीं ना कहीं मैं और आप लापरवाहियाँ करते हैं, जिससे कि मेरी आपकी आत्मिक आँखें जो हैं, मेरी आपकी आत्मिक देह को उचित रीति से डायरेक्ट करने में गड़बड़ा जाती है। मैं तो जैसे शारीरिक आँखों में मोतियाबिंद या बाकी चीजें हो जाती हैं, वैसी आत्मिक जिंदगी में भी लापरवाहियाँ करने से मैं और आप परमेश्वर की आत्मा से और परमेश्वर के वचन से, परमेश्वर के अभिषेक से और परमेश्वर की सामर्थ से वंचित होते जाते हैं। और जिस दिन वही आत्मा मेरी और आपकी जिंदगी में जो मुझे और आपको उस अनंत काल के मार्ग में लेकर जा रही है, जब वही काम करना बंद कर देगी, खुदाई कलाम में क्या लिखा है, परंतु यदि तेरी आँख बुरी हो और तेरा सारा शरीर भी अंधियारा होगा। मैं तो अगर आँख में प्रॉब्लम हो गई तो सारे शरीर में अंधियारा हो गया। अगर आत्मिक जिंदगी और आत्मिक आँखों को मैंने और आपने खराब कर लिया तो डेफिनेटली मेरे और आपके शरीर को उस नरक की आग में जाने से कोई बचा नहीं सकता। मैं तो क्योंकि परमेश्वर ही है जो मुझे और आपको बचाता है। अब सवाल यह है कि मैं और आप अपनी आत्मिक आँखों को कैसे खराब कर लेते हैं। मैं तो मैं और आप अपनी आत्मिक आँखों को अनाज्ञाकारी होकर, मैं और आप अपनी आत्मिक आँखों को परमेश्वर के प्रेम, उसकी दया, उसकी करुणा, उसकी सामर्थ और उसके अनुग्रह से वंचित होकर खराब कर लेते हैं। मैं और आप जब जब परमेश्वर की आज्ञाओं को तोड़ते हैं, जब जब मैं और आप परमेश्वर के वचन से बाहर जाते हैं, जब जब मैं और आप परमेश्वर की आवाज को सुनना बंद कर देते हैं, जब जब मैं और आप परमेश्वर की आत्मा को दुखित करते हैं, तब तब धीमे धीमे मेरे आपके संबंध परमेश्वर के साथ टूटते जाते हैं। धीमे धीमे मेरी आपकी आत्मिक आँखें बंद होती जाती हैं। धीमे धीमे संसार का अंधियारा अर्थात अंधकार की शक्तियाँ मेरी आपके आत्मिक जीवन पर, मेरे आपके वैचारिक जीवन पर, मेरी आपके धार्मिक जिंदगी के ऊपर प्रबल होते जाते हैं। और जितना ज्यादा मैं और आप संसारिक होते जाते हैं, जितना ज्यादा मैं और आप संसार में घुसते जाते हैं, जितना ज्यादा मैं और आप संसारिक बातों से, संसारिक कामों से, संसारिक जिंदगी से, संसारिक सोच से और लालच से और संसारिक चीजों में से प्रेम करते जाते हैं, उतना मैं और आप मसीह की मोहब्बत से दूर होते जाते हैं। और जितना मैं और आप मसीह की मोहब्बत से दूर हो जा, होते जाते हैं, उतनी मेरी और आपकी आत्मिक आँखें धीमे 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 बंद होती जाती हैं।
जिस दिन मेरी आपकी आत्मिक आँखें बंद पूरी तरह से हो जाती हैं, तब मैं और आप फिर परमेश्वर को अनुभव नहीं कर पाते, फिर मैं और आप परमेश्वर के वचन को समझ नहीं पाते, फिर मैं और आप परमेश्वर की आवाज को सुन नहीं पाते, फिर मैं और आप मसीह के प्रेम से वंचित हो जाते हैं और निश्चित तौर पे अपने लिए उस अनंत काल की अग्नि डिसाइड कर लेते हैं जो अनंत काल का अंधियारा है। खुदा के कलाम में लिखा है, वहाँ लिखा है, इसी कारण उजियाला जो तुझ में है यदि वो अंधकार हो जाए तो कितना बड़ा अंधकार होगा। निश्चित तौर पे जो परमेश्वर तुझ में वास करता है, जिस परमेश्वर की आत्मा तुझ में वास करती है, वो परमेश्वर तुझ उससे प्रेम करता है, वो परमेश्वर जो तुझे बचाना चाहता है, अगर वही परमेश्वर तेरा साथ छोड़कर चला जाए तो सोच सोच फिर कौन तुझे बचा सकता है। कितना बड़ा अंधेरा होगा। फिर तो डेफिनेटली मैं और आप किसी अंधकार में खो जाएँगे। मैं तो निश्चित तौर पे खुदावंद चाहता है कि मैं और आप अपनी आत्मिक जीवन को और अपने धार्मिक जीवन को जांचें और परखें। मैं तो मैं और आप अपनी धार्मिक जिंदगी में अभी कहीं ना कहीं परमेश्वर के प्रेम से दूर होते जाते हैं। मैं और आप अपनी धार्मिक जिंदगी में भी कहीं ना कहीं परमेश्वर के उस अनुग्रह से दूर होते जाते हैं। क्यों होते जाते हैं? इसलिए होते जाते हैं क्योंकि मैं और आप अपनी आत्मिक जिंदगी की चिंता नहीं करते। मैं और आप अपनी आँखों को क्या करते जाते हैं? अपनी आँखों को धीमे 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 अंधकार की ओर लेकर जाते हैं। मैं तो खुदावंद चाहता है कि मैं और आप, मेरी आपकी आत्मिक आँखें पूरी तरह से खराब हो जाएँ। मेरे और आपको उजियाला दिखाने वाला जीवन, मुझे और आपको उजियाले की ओर ले जाने वाली चीजें पूरी तरह से मेरी आपकी जिंदगी में से खत्म हो जाएँ। परमेश्वर का वचन मुझसे और आपसे ले लिया जाए, इससे पहले मैं और आप परमेश्वर की नजदीकी में आ जाएँ। इससे पहले मैं और आप तौबा करें, खुदावंद से कहें, प्रभु अगर कहीं ना कहीं परमेश्वर, अगर कहीं ना कहीं मैंने अपनी आत्मिक आँखों को खराब किया है, परमेश्वर कहीं ना कहीं यदि मेरी आँख जो आत्मिक आँख है और मेरे पूरे धार्मिक जीवन का स्रोता है, मेरे पूरे शरीर को जो है वो उजियाला देता है, मेरे पूरे आत्मिक शरीर को उजियाला देता है, परमेश्वर यदि मैंने जाने और अनजाने में कहीं उन आत्मिक आँखों को गड़बड़ किया है, परमेश्वर तू मुझ पर अपना अनुग्रह कर। खुदावंद होने दे बाप कि तेरा कल्याण मेरे जीवन के ऊपर बना रहे, कि ऐसा न हो कि मैं उस बड़े अंधकार के गड्ढे में डाल दिया जाऊँ जहाँ पर रोना और दांतों का पीसना हो, जहाँ पर हाय हाय हो और मेरा छुड़ाने वाला कोई ना हो। खुदाई कलाम में लिखा है कि अगर आँखें ही खराब हो गई तो तुझे दूसरा कौन उजियाला देगा। अगर परमेश्वर का प्रेम ही मेरे आपके जीवन से अलग हो गया, अगर परमेश्वर का अनुग्रह ही मेरे और आपकी जिंदगी से चला गया, अगर परमेश्वर का वचन ही मेरे और आपके जीवन से ले लिया गया, फिर कौन मुझे और आपको उस अनंत काल के जीवन का मार्ग दिखाएगा। अब ये अवसर है कि अपनी आँखों को सिर्फ परमेश्वर की ओर लगाएँ। अगर जाने अनजाने कहीं परमेश्वर का वो वचन मेरी आपके जीवन से दूर हुआ है तो उसे परमेश्वर से क्षमा मांगकर रिपेयर कर लें। यीशु मसीह वो डॉक्टर है जो मेरी आपकी आत्मिक आँखों को, जो मुझे और आपको उजियाले की ओर ले जाकर उस अनंत काल के जीवन में प्रवेश करने का मार्ग दिखा सकती हैं, वो रिपेयर कर सकता है। यीशु से कहें, प्रभु मेरी आँख जो पूरे शरीर के लिए उजियाला है और इस शरीर को अनंत काल के जीवन में ले जा सकता है, उसे तू रिपेयर कर। खुदावंद मेरी धार्मिक जिंदगी को रिपेयर कर, परमेश्वर मेरे आत्मिक जीवन को रिपेयर कर कि मैं उस अनंत काल के जीवन का वाइस हो जाऊँ। प्रार्थना में अपने सर को झुकाएँ और दुआ मांगे। आसमान और जमीन के खालिक मालिक हमारे छीने वाले प्रभु परमेश्वर, हम तेरा शुक्र करते हैं तेरे उस अनुग्रह के लिए खुदावंद जो हमारे साथ बना रहा। प्रभु इस मंडली को तेरे अनुग्रह के साय में लाते हैं, हर एक को बरकत दे और तेरा कल्याण सबके ऊपर ठहरे। प्रार्थना यीशु नासरी के नाम से, आमीन। हमारे खुदावंद प्रभु यीशु मसीह का अनुग्रह, पिता परमेश्वर का प्रेम, पवित्र आत्मा की सहभागिता और संगति विशेष तौर पर इस मंडली के साथ और संसार के समस्त विश्वासियों के साथ निरंतर बनी रहे। आमीन। प्रेज the Lord. खुदावंद आपके साथ रहे, खुदा का अनुग्रह आप सब पर बना रहा है। मेरे अजीजों, मेरे भाई, एक हम कल जो है वो मनन करेंगे मत्ती रचित सुसमाचार उसका छठवां अध्याय और उसकी सोलहवीं और सत्रहवीं आयत पर। मुझे आज इस पर मनन करना था, मैं भूल गया, सॉरी। खुदावंद आपके साथ रहे, परमेश्वर का अनुग्रह आप सब पर बना रहे। अभी मुझे जल्द सीधे पाँच बजे जो है वो सिटी क्राइस्ट मेथोडिस्ट चर्च जाना है, क्योंकि यूनिटी ऑक्टेव वीक चल रहा है, इसलिए मैं आप सबसे क्षमा चाहूँगा। खुदावंद आप सबको बहुत बरकत दे, परमेश्वर का अनुग्रह आप सब पर बना रहे, खुदावंद में बढ़ते चले जाएँ। फिर से कल शाम को, एक्चुअली अभी दो दिन का और है, कल और परसों, इसलिए हम लोग चार से पाँच ही आएँगे बीच में, चार से पौने पाँच तक। उसके बाद फिर हम कंटिन्यू अपने पाँच बजे वाले शेड्यूल पर लौटे आएँगे। खुदावंद आप सबके साथ रहें।